सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 10 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है कि अभी हाल ही में फसाई ने फूड सेफ्टी इंडेक्स 2019-20 जारी किया है। आपको बताना है इस इंडेक्स में बड़े राज्यों में कौन सा राज्य टॉप पर है। तो आंसर होगा गुजरात। तो अभी आपको पता है हमने 7 जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया था, तो उसी दिन फसाई ने फूड सेफ्टी इंडेक्स जारी किया है और इसमें बड़े राज्यों की कैटेगरी में गुजरात टॉप पर है, जबकि छोटे राज्यों की लिस्ट में गोवा टॉप पर है। इसके अलावा एक और कैटेगरी है केंद्र शासित प्रदेशों की, यूनियन टेरिटरीज की, तो केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ टॉप पर है। तो ये तीनों याद रखने, बड़े राज्यों में तो गुजरात, छोटे राज्यों में गोवा, केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ टॉप पर है। इसके अलावा फसाई ने अभी ईट राइट ड्यूरिंग कोविड नाइनटीन नाम से एक ई हैंडबुक भी रिलीज की है। अच्छा, फसाई, फसाई का मतलब क्या होता है? Food safety and standards authority of India, headquarter इसका नई दिल्ली में है और इसकी चेयरपर्सन है रीटा टेवाटिया। अच्छा, फसाई से एक अपॉइंटमेंट भी हम लोगों ने पढ़ा था, इसके सीईओ अपॉइंट हुए अभी कौन? अरुण सिंघल। अच्छा, ये जो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे है ये आपको याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये इसका दूसरा संस्करण है, इसे 2019 में ही पहली बार मनाया गया था। और इसकी थीम भी याद रखो, थीम क्या है? Food safety is everyone's business. क्या है theme? Food safety is everyone's business. बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य ने बंदे उत्कल जननी को राज्य गान यानी कि स्टेट सॉन्ग का दर्जा दिया है? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। तो अभी बंदे उत्कल जननी को उड़ीसा के स्टेट सॉन्ग का दर्जा मिल गया है। अच्छा, यहां से एक और पॉइंट आपको याद रखना है कि इसको लिखा किसने था? कांत कवि लक्ष्मीकांता महापात्रा ने इसको लिखा था 1912 में। तो ये आपको याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा, कैपिटल भुवनेश्वर है। आपको याद होगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का पहला संस्करण इस बार यहीं पे हुआ था, जिसमें टॉप पे रहा था पंजाब यूनिवर्सिटी। मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और इस बार नवीन पटनायक जी को पेटा ने हीरो टू एनिमल का अवार्ड भी दिया था। पेटा ये जानवरों के हित के लिए काम करने वाली एक संस्था है जिसका फुल फॉर्म होता है people for the ethical treatment of animal. अच्छा, उड़ीसा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम आपको याद रखना है, अभी नए बने थे मोहम्मद रफीक। और एक और पॉइंट यहां से याद रखो, देखो कोई भी योजना या कोई भी कार्यक्रम अगर मो से शुरू होती है, ये आपको चीट कोड बता रहा हूँ, ट्रिक बता रहा हूँ, मो से कोई भी योजना या कोई भी कार्यक्रम शुरू होता है तो वो आपकी होगी हमेशा उड़ीसा की, ये आप याद रख लो। फिर आपको 10 तरह की योजना याद रखने की जरूरत ही नहीं है। मो से स्टार्ट हो रही है मतलब वो उड़ीसा की है। ये एक तरीका मैंने बता दिया एग्जाम में क्वेश्चन को सही करने का। इसके अलावा अभी उड़ीसा सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिवारों को 15 लाख रुपए देने की घोषणा की है। अच्छा, उड़ीसा में जो व्हीलर द्वीप है उसका नाम बदल करके एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ, ब्लैक पगोडा टेम्पल किसे कहा जाता है, ये एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। कोणार्क सन टेम्पल को कहते हैं। अच्छा, कोणार्क सन टेम्पल तो अभी न्यूज में भी था। केंद्र सरकार इस टेम्पल के सौरकरण की योजना बना रही है, मतलब सोलराइजेशन इसका करना चाहती है। और आपका जो दस रुपए का नोट है उस पर कोणार्क सन टेम्पल का चित्र अंकित है, आप देख लेना। और लॉन्गेस्ट डैम ऑफ इंडिया ये आपके उड़ीसा में ही है, कौन सा? हीराकुड डैम। ये आपका किस नदी पे है? तो महानदी पे है। एक और प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था एक बार, बाराबत्ती स्टेडियम कहाँ पे है? ये कटक उड़ीसा में है। इसके अलावा भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील कौन सी है? चिल्का लेक है, ये उड़ीसा में ही है। और अभी किसानों को कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की अनुमति भी दे दी है उड़ीसा सरकार ने। अच्छा, यहाँ से एक नेशनल पार्क आप याद रखो, सिमलीपाल नेशनल पार्क, ये पूछा जाता है एग्जाम में। और एक टाइगर रिजर्व भी है यहाँ पे, सतकोशिया टाइगर रिजर्व, ये भी आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज कौशल पोर्टल शुरू किया है? तो आंसर होगा राजस्थान सरकार ने। तो अभी राजस्थान की सरकार ने राज कौशल पोर्टल और ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज को लॉन्च किया है ताकि श्रमिकों को आसानी से रोजगार मिल सके और उसी के साथ साथ जो इंडस्ट्रीज हैं, जो उद्योग हैं, उनको भी सही से काम करने के लिए श्रमिक मिल सके। बात राजस्थान की है तो येरा मैप में राजस्थान कैपिटल क्या है? जयपुर है और जयपुर को पिंक सिटी कहते हैं। अभी आपको याद होगा जयपुर के परकोटे को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। मुख्यमंत्री यहाँ के अशोक गहलोत हैं और गवर्नर हैं कलराज मिश्र। इसके अलावा याद रखना भारत की सबसे बड़ी इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक, अंतर्देशीय खारे पानी की झील आपकी राजस्थान में ही है जिसका नाम है सांभर लेक। यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट नाम मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि ओम बिरला का नाम याद रखो सबसे पहले, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष बने हैं और अभी इन्होंने ही कोटा में सुपोषित मां अभियान को भी लॉन्च किया था। कोटा बूंदी क्षेत्र से ये सांसद है। सुमन राव की बात करेंगे तो मिस इंडिया 2019 का खिताब जीता था, राजस्थान से ही है ये। और राजस्थान से ही आती है मनीषा कुलश्रेष्ठ, बिहारी पुरस्कार जीता था इन्होंने अपने उपन्यास स्वप्न पाश के लिए। और राजस्थान से ही आती है पायल जांगिड़ और पहली भारतीय बनी थी चेंज मेकर अवार्ड पाने वाली और ये अवार्ड दिया था Bill and Melinda Gates Foundation ने। इसके अलावा जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य भी आपका राजस्थान ही है। और बात करें अगर कोरोना के कारण पूरी तरह से लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य भी आपका राजस्थान ही बना था। अभी इंदिरा प्रियदर्शनी बेबी किट वितरण कार्यक्रम भी इसने शुरू किया था। राजस्थान का जो राजकीय पशु है, देखो दो है यहाँ पे, एक तो चिंकारा है और एक ऊंट है। राजकीय पक्षी है गोडावण और जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहते हैं। पुष्प है रोहिड़ा का, वृक्ष है खेजड़ी का। एक तो सरिस्का नेशनल पार्क आपको यहाँ से याद रखना है, रणथंभौर नेशनल पार्क भी याद रखो और एक केवला देव घाना पक्षी विहार भी है यहाँ पे, वो भी आप याद रखो। ये पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम में, वो मैं आपको बता रहा हूँ। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं, मेरी मेहनत अच्छी लग रही है और ये वाकई अगर आपके लिए हेल्पफुल हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। अगर इन वीडियोस से आपकी हेल्प होती है तो आप लोग मेरी हेल्प ज़रूर करें इन वीडियोस को लाइक और शेयर करके, ताकि इन वीडियोस को कंटिन्यू रखने में मुझे भी आपका सपोर्ट मिल सके। तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा उसे आप दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन तभी मिलेंगे जब आप बेल आइकन को प्रेस करोगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया है? तो आंसर होगा मणिपुर ने। तो मणिपुर के जो मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह, उन्होंने इम्फाल के बागवानी और मृदा संरक्षण निदेशालय में प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया है। तो इस क्लिनिक को शुरू करने का उद्देश्य है कि कृषि और बागवानी के माध्यम से मणिपुर की आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा देना। अच्छा, इस क्लिनिक के अलावा मुख्यमंत्री जी ने एक मोबाइल मृदा परीक्षण प्रयोगशाला यानी कि सॉइल टेस्टिंग लैब वैन भी लॉन्च की है। अब बात मणिपुर की है तो येरा मैप में मणिपुर कैपिटल इम्फाल है, गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला और मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। अच्छा, अभी आपको याद होगा यूनाइटेड नेशन ने मणिपुर की पहल खुडोल को कोविड 19 से लड़ने के लिए शीर्ष 10 वैश्विक पहलों में से एक घोषित किया था। इसके अलावा मणिपुर के एक डॉक्टर हैं थंगजाम धबाली सिंह, इनका नाम न्यूज में था क्योंकि जापान के ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया था इनको अभी। और आपको याद होगा मणिपुर के काले चावल को अभी जीआई टैग मिला था। और टैग की बात है तो कुछ समय पहले यानी कि पिछले साल मणिपुर के फेयेंग गांव को दिया गया था भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव टैग। अच्छा, यहाँ पे एक झील और एक नेशनल पार्क बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। मणिपुर की लोकटक झील जिसे फ्लोटिंग लेक भी कहा जाता है, और इसी पे है दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क जिसका नाम है काबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किसने मरीजों को बाहर निकालने के लिए अर्पित नाम से एक पोर्ट डिजाइन किया है? तो आंसर होगा भारतीय वायुसेना ने। तो अभी इंडियन एयरफोर्स ने स्वदेशी रूप से विकसित आइसोलेटेड ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक एयरबोर्न रेस्क्यू पोड जिसका नाम है अर्पित उसको तैयार किया है। अच्छा, अर्पित की फुल फॉर्म क्या होती है? Airborne rescue pod for isolated transportation. तो इस पोड की मदद से जो ऊंचाई वाले क्षेत्र होते हैं या जो अलग थलग बहुत दूर स्थानों पर क्षेत्र रहते हैं जहाँ पे कुछ लोग रहते हैं दूर दराज के क्षेत्रों में, तो अगर वहां पे कोई कोविड 19 का सीरियस पेशेंट है तो उसे वहां से बाहर निकालने में इसकी मदद ली जाएगी इस पोड की, और इसको बनाया है भारतीय वायुसेना ने। अच्छा, हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया है। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किसने कोविड 19 के लिए कोविड बीप एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा जितेंद्र सिंह ने। तो हमारे डोनर मंत्री हैं ये, डोनर मतलब development of north east region, जिनका नाम है जितेंद्र सिंह, और इन्होंने अभी कोविड 19 की सुविधा के लिए भारत की पहली स्वदेशी किफायती और वायरलेस शारीरिक निगरानी प्रणाली कोविड बीप एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। अच्छा, यहाँ पे कोविड बीप का मतलब क्या हो गया? Continuous oxygenation and vital information detection biomed E C I L E S I C pod. अच्छा देखो, एप्लीकेशंस की बात चल रही है, कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस मैं आपको बताता हूँ जो भी न्यूज में रही, जैसे कि कोविड केयर एप्लीकेशन, इसको लॉन्च किसने किया था? अरुणाचल प्रदेश ने। और एक कोरोना वॉच एप्लीकेशन भी थी जो कि कर्नाटक में लॉन्च की गई थी। आरोग्य सेतु एप्लीकेशन तो आप जानते ही हो, भारत सरकार ने लॉन्च किया था। महाकवच की बात करेंगे तो महाकवच एप्लीकेशन ये महाराष्ट्र ने लॉन्च की थी।
और एक टेस्ट योर सेल्फ गोवा, इस एप्लीकेशन को गोवा ने लॉन्च किया था, नाम से पता चल रहा है। एक नाडी एप्लीकेशन थी जो कि पुडुचेरी ने लॉन्च की थी। एक रक्षा सर्व एप्लीकेशन है जो कि छत्तीसगढ़ सरकार ने लॉन्च किया था, एक्चुअली छत्तीसगढ़ की पुलिस ने क्वारंटाइन लोगों की निगरानी करने के लिए। नागालैंड ने भी एक एप्लीकेशन लॉन्च की थी, सेल्फ डिक्लेरेशन एप्लीकेशन। तो ये कुछ एप्लीकेशंस मैंने आपको बताया, इनको भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में महिला और बाल विकास मंत्रालय ने किसकी अध्यक्षता में कार्य बल का गठन किया है? तो आंसर होगा जया जेटली। तो अभी केंद्रीय महिला व बाल विकास मंत्रालय ने महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित मामलों की जांच करने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है और इसकी अध्यक्षता करेंगी जया जेटली। तो ये जो टास्क फोर्स है ये शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर और स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित अन्य मुद्दों पर भी काम करेगी। अच्छा, केंद्रीय महिला व बाल विकास मंत्री कौन है हमारी? जो कपड़ा मंत्री है, यानी कि स्मृति ईरानी। बाकी जानवी फूकन की बात करेंगे, अभी फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी थी ये वी विद्यावती। ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की अध्यक्ष बनी है। और नुपुर कुलश्रेष्ठ ये इंडियन कोस्ट गार्ड शिप की पहली महिला, ये भी याद रखना। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में जारी state of India's birds reports के अनुसार किस राज्य की पंद्रह पक्षी प्रजातियों को चिंता की प्रमुख प्रजातियों यानी कि स्पीसीज ऑफ कंसर्न के रूप में चिन्हित किया है? तो सही उत्तर होगा केरल ने। यहाँ पे चिंता की प्रमुख का मतलब हो गया स्पीसीज ऑफ कंसर्न यानी कि चिंताजनक स्थिति है इनकी, ये लुप्त होने की कगार पर है, इनकी संख्या कम हो रही है। तो किस राज्य की है ये पंद्रह पक्षी प्रजातियां? तो केरल की है। यहाँ पे आपको ये पंद्रह प्रजातियों के नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रख लो। बाकी केरल की बात कर लेते हैं तो ये रहा मैप में केरल। कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम है। अच्छा, केरल को ही गार्डन ऑफ स्पाइस यानी कि मसालों का बाग भी कहा जाता है। केरल के गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री है पिनाराई विजयन। और केरल हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है एस मणिकुमार। इसके अलावा देश की पहली एल एन जी बस सेवा शुरू हुई थी केरल के कोच्चि में। देश की पहली सुपर फैब लैब स्थापित हुई थी केरल में। इसी तरह से केरल की पहली महिला डीजीपी बनी थी आर श्रीलेखा। प्लाज्मा थेरेपी को यूज करने वाला पहला राज्य बना था केरल। तो ये सारे आप याद रखना। इसके अलावा और भी बताऊंगा मैं आपको। ब्रेक द चेन अभियान शुरू किया था इसने, और ब्रेक द चेन कार्टून अभियान भी शुरू हुआ था केरल में ही। कर्मी बोट नाम का रोबोट शुरू किया था केरल ने। और केरल के नए चीफ जस्टिस बने थे अभी विश्वास मेहता। और के फोन नाम से गरीबों को फ्री इंटरनेट देने के लिए प्रोजेक्ट भी शुरू किया है अभी केरल सरकार ने। उसके अलावा केरल के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धावू एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था। और अभी केरल सरकार ने डिजिटल साक्षरता अभियान मैं भी डिजिटल हूं को शुरू किया था।
यहाँ पे एक मंदिर भी है जिसका नाम है सबरीमाला मंदिर। एक मंदिर और याद रखो जो एग्जाम में पूछा जाता है, मीनाक्षी मंदिर, वो आपके तमिलनाडु में है। और अभी कोणार्क सूर्य मंदिर भी न्यूज में रहा था, यह आपका उड़ीसा में है। केरल में ही एक दरवाजा वितरण योजना भी शुरू हुई थी। उसके अलावा जियो फेंसिंग एप्लीकेशन का प्रयोग करने वाला पहला राज्य भी बना था आपका केरल। और रैपिड स्क्रीनिंग के लिए तिरंगा नाम से एक वाहन भी शुरू किया था केरल सरकार ने, और वृद्ध व्यक्तियों के लिए मिशन ग्रैंड केयर भी शुरू किया था। तो इतने पॉइंट्स आपको केरल से याद रखने, बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना शुरू की है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। तो मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना और शहरी पथ विक्रेता पोर्टल योजना को लॉन्च किया है। ये जो योजना है ये स्ट्रीट वेंडर्स के लिए है। इसमें जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उन्हें सीमित समय के लिए लोन दिया जाएगा ताकि स्ट्रीट वेंडर्स, स्ट्रीट वेंडर्स मतलब सड़क किनारे जो लोग ठेला वगैरह लगाते हैं, छोटी मोटी दुकान चलाते हैं, उनके लिए, तो वो उस लोन से प्राप्त राशि से अपना काम फिर से शुरू कर सकेंगे। अच्छा, कल हम लोगों ने जून महीने के पहले वाले वीक का फर्स्ट वाला पार्ट कवर किया था वीकली Current Affairs का। अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा होगा तो वहां हम लोगों ने पढ़ा था कि अभी केंद्र सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स को ऋण देने के लिए प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर योजना, जिसे ही कहते हैं प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को शुरू किया है, जिसमें स्ट्रीट वेंडर्स को दस हजार रुपए तक का ऋण दिया जाएगा, वो भी बिना गारंटी के। तो उसी के अंतर्गत मध्य प्रदेश ने ये योजना शुरू की है। अब बात मध्य प्रदेश की है तो येरा मैप में मध्य प्रदेश कैपिटल भोपाल है। याद रखना, भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक आपका भोपाल में ही खुला था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हो गए, गवर्नर हो गए लालजी दास टंडन। अभी आपको याद होगा श्रम सिद्धि अभियान भी शुरू किया था मध्य प्रदेश सरकार ने। उसके अलावा बुखार क्लिनिक सेवा भी शुरू की थी, दीदी वाहन सेवा भी शुरू की थी, एक रोजगार सेतु योजना भी शुरू की थी और मध्य प्रदेश की पुलिस ने ही एफआईआर आपके द्वार योजना भी शुरू की थी। और मध्य प्रदेश पुलिस कर्मियों से याद आता होगा, इनको करमवीर पदक से सम्मानित करेगी मध्य प्रदेश की सरकार, ऐसा उन्होंने घोषणा की है। अभी मध्य प्रदेश की सरकार ने ही चरण पादुका पहल भी शुरू की है। उसके अलावा मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना भी शुरू की थी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, सबसे ज्यादा बाघ यानी कि टाइगर की मौत हुई है 2012 से 2019 तक। सबसे ज्यादा कहाँ पे बाघों की मृत्यु हुई है? मध्य प्रदेश में 173 बाघ मरे हैं। वैसे सबसे ज्यादा बाघ भी आपके यहीं पर है मध्य प्रदेश में। उसके अलावा शिशु मृत्यु दर ये भी सबसे ज्यादा आपके मध्य प्रदेश में ही है। अभी कुछ समय पहले ही पढ़ा था, थैंक्स मॉम नाम से वृक्षारोपण अभियान भी शुरू हुआ था यहाँ पे। उसके अलावा कुछ समय पहले ही एवरीबडी विल गेट एम्प्लॉयमेंट योजना भी शुरू हुई थी यहाँ पे। संजीवनी वाहन भी शुरू हुए थे। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना भी शुरू हुई थी।
एक जीवन अमृत योजना और जीवन शक्ति योजना, ये दोनों यहीं की है। और मिड डे मील राशन देने वाला पहला राज्य भी बना था आपका मध्य प्रदेश। उसके अलावा रेडियो स्कूल भी शुरू हुए थे बच्चों के लिए। एक नमस्ते ओरछा महोत्सव भी यहीं पे मनाया जाता है। उसके अलावा याद रखना, देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम ये भी आपका खुलेगा कहाँ पे? मध्य प्रदेश के इंदौर में। उसके अलावा मध्य भारत का पहला मेगा फूड पार्क ये आपके मध्य प्रदेश के देवास में बना है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क है आपका मध्य प्रदेश में, जो कि रॉयल बंगाल टाइगर्स की बड़ी आबादी के लिए जाना जाता है। यहाँ पे कान्हा नेशनल पार्क भी है, वन विहार नेशनल पार्क भी है और पन्ना नेशनल पार्क है, सतपुड़ा नेशनल पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, एक पेंच नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, संजय नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, एक संजय गांधी नेशनल पार्क भी आपने सुना होगा, लेकिन वो महाराष्ट्र में है। तो इतने सारे पॉइंट्स के कारण अभी मध्य प्रदेश न्यूज में था कि आपको याद रखने। बढ़ते आगे। फिर है भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित यानी कि सोलर ऑपरेटेड नौका का नाम क्या है? तो आंसर होगा आदित्य। अच्छा ध्यान से सुनना, ये नौका अभी शुरू नहीं हुई है, ये तो 2017 में शुरू हो चुकी थी। अच्छा फिर मैं आपको क्यों बता रहा हूँ इसके बारे में, क्योंकि अभी ये फिर से न्यूज में रही। क्यों न्यूज में रही? क्योंकि अभी गुस्तेव ट्रोवे अवार्ड में शॉर्ट लिस्ट होने वाली एशिया से एकमात्र नौका है ये, आदित्य इसका नाम है। आपको इसके बारे में बता दूं, नाम से पता चल रहा है, सोलर से ऑपरेट होने वाली, सोलर से चलने वाली ये नाव है। और कहाँ पे चलती है ये? केरल में। केरल में वैक्कॉम और थावन कदबू मार्ग पर ये आइकॉन बन गई है, तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में गूगल क्लाउड ने भारत में अपने वरिष्ठ निदेशक यानी कि सीनियर डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो आंसर होगा अनिल वल्लूरी को। तो अभी गूगल क्लाउड ने अनिल वल्लूरी को भारत में सीनियर डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया है, तो इनका नाम याद रखना। बाकी दिलीप ओमान की बात करेंगे, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने थे अभी ये। प्रमोद अग्रवाल कोल इंडिया के सीएमडी बने थे और गोविंद राजुलू चिंटला नाबार्ड में अगला अध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया है। गूगल की बात कर लेते हैं, स्थापना इसकी 1998 में हुई थी, कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है और इसके दो फाउंडर थे, लैरी पेज और सर्जे ब्रिन। पेरेंट कंपनी का नाम है अल्फाबेट और गूगल के और अल्फाबेट के दोनों के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। और आपको याद होगा गूगल पे इंडिया की सलाहकार बनी थी कौन? शिखा शर्मा। उसके अलावा गूगल ने कम दिखाई देने वाले यूजर्स के लिए वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड भी लॉन्च किया था, जिसका नाम है टॉक बैक। एक सोडार नाम से एप्लीकेशन भी गूगल ने लॉन्च किया था, वो भी याद रखना। बढ़ते आगे। फिर हाल ही में किस राज्य के एक इंजीनियर ने कोविड 19 रोगियों से दूरी बनाकर सुविधाएं पहुंचाने के लिए कोरोबोट नाम से एक रोबोट बनाया है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के ठाणे जिले के एक इंजीनियर हैं जिन्होंने कोविड 19 के मरीजों की देखभाल करने वाले जो स्वास्थ्य कर्मी होते हैं, तो उन्हें क्या है, मरीजों के पास जाना होता है, उनको पानी पिलाना है, भोजन देना है, दवाइयां देनी है, तो उस कारण से उनके पास जाना होता है, तो उनके संक्रमण होने का खतरा रहता है। तो उसी खतरे को कम करने के लिए उन्होंने एक रोबोट तैयार किया है। वो ये सारे काम करेगा, मरीजों को पानी पिलाएगा, भोजन लेके जाएगा, दवाइयां वगैरह लेकर के जाएगा, ताकि स्वास्थ्य कर्मियों को मरीजों के पास न जाना पड़े और वह संक्रमित होने से बचे रहें।
और इस रोबोट की एक खास बात यह है कि इस रोबोट को दुनिया में किसी भी कोने में बैठ करके आप ऑपरेट कर सकते हो। एक एप्लीकेशन है इसकी, इस एप्लीकेशन के थ्रू आप इसे ऑपरेट कर सकते हो कहीं से भी। अच्छा, इसी तरह के इसी पर्पस के लिए मतलब कुछ और भी रोबोट अभी न्यूज में आए थे, जैसे कि केरल सरकार ने बनाया कर्मी बोट रोबोट, इसी पर्पस के लिए तो बनाया था। एक आईआईटी रोपड़ ने भी बनाया था वार्ड बोट नाम का रोबोट, और एक झारखंड सरकार ने भी बनाया था कोबोट रोबोटिक्स नाम से। तीनों का पर्पस सेम ही है। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं, तो सही उत्तर था ऑप्शन सी जावेद अख्तर। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में या आपका कोई स्टडी ग्रुप हो तो प्लीज वहां पे एक बार इसे शेयर जरूर कर देना। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने download नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, pdf सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.